हेलो दोस्तो स्वगत है आप सब कर DCG के YouTube चैनल पर और आज मैं आमिर से आपके साथ बात करूँ है Simple Interest के बारे में है अब थोड़ा सा topic को understand करेंगे और फिर उस पर बेस कुछ question try करने ही कोशिश करेंगे तो सबसे पहले में बताता हूँ कि आपको Simple Interest के कहानी शुरू कहां से होती है तो let's suppose एक बंदा है ठीक है एक बंदा मानलेते हैं कोई बंदा मानलेते हैं मानलेजिए एक बंदा है Swag Baba ठीक है जी? एक बंदा है Swag Baba अभी Swag Baba को ना swag मारने का बहुश रहा है ठीक है? तो पिछले साल इनोंने आईफून खरीदा था एक किड़नी बेच के आब इनको आईफून 13 खरीदना है पर दूसरे किड़नी बेच नहीं सकते है तो अज़सुत्र के चलो कोई बात ने उधार के लिए किसी को ढूंगते है तो यह उधार लेने चले गए उधार लेने किसी के पास गए उधार लेने गए यहां बवलु कफत्रि के पास, ठीक है जांगे अब भबलु खत्रि के पास उधार ले लेनकि इनोंने कहा कि भई आई वॉंट मिरको कितने ना कृस्तिव चाहिए मिरको चाहिए मार लिजे की 1,00,30 सीह ठीक है, 1,00, तो यह जो पैसा इन्हों ने उधार लिया है यह जो पैसा इन्हों ने उधार लिया है स्वैक बाबा ने पैसा जो उधार लिया इसको बोलते है प्रिंसिपल मोंड क्या बोलते है प्रिंसिपल मोंड अब यह तो चलो ठीक है अब ऐसा होता है कि माल लीजर टाइम पिर डिसाइड होता है कि मैं कितने टाइम के बाद वो पैसा वापस करें तो माल लीजर उन्हें वादा कर ले कि मैं वन येर के बाद मैं पैसा वापस करें बाव बल्याथ एक साल के बाद जो सुवय बाबा हैं और बाबลुखत्ररِ के पास आते ह! और बोलते हैं repli झीली अपना व्रलाक पीश तो बाबलुखत्ररि नराज हो जाते हैं अब कियो नराज हो जाते हैं वो कहते हैं कि कि भाई मैंने तुम्हारे वजद के लिए जब तुम्हें जरूरत थी और मुझे कुछ गिफ्ट तो दो इस बात के लिए वरना मैं एक लाख अरूरे थी तुम्हें के जथा मैं खुद अपना गही और इसको यूज्स करने था कुछ खा लेता अपने फाइदे के लिए यूज्स कर लेता इसको तो मैंने जो है अपनी नीड को सेक्रिफाइस किया थो बदले कुछ मिलना चाहिए तो स्वाइब मेरे बोना चलो ठीक है कोई बात नहीं हम आपको एक काम करते हैं आपको गिफ्ट रहते हैं आलक से फाइफ थाउजन लुपीज तो ये जो गिफ्ट है ना गिफ्ट ये पहले वॉलिंटरी होता है तो पहले के लोग क्या होते थे वो कोई मदद करता था उनकी तो वो इस वज़से ऐसा ग्राशिट्यूट के तो पर उन लोगों कुछ गिफ्ट देया गरते थे थेंक्यू सूमच फॉर हेल्पिंग अब दीरे दीरे करके लोग लांचे होने लगे ग्रेडी होने लगे हैं और यह जो वोलिंटरी गिफ्ट था यह मिंड़ेटरी बनग़ गिथ अब क्या प्रॉब्लम है कि और में भार कोई एक की रेट पर पैसा लेगा क्या आप पता है कोई 10,000 रुपे उधार ले कोई 20,000 उधार ले कोई 5,000 उधार ले कोई 4,997 उधार ले So you never know about it तो हम लोग क्या करते है percentage क्यों कि वो में शाफ fix रहता है तो हम लोग एक percentage का rate fix कर देते हैं माल लिजे 5% तो आर जो है उसको क्यों बोलेंगे 5% अब देखो अगर आप इस वन लेक का 5% निकालोगे न 5% of वन लेक तो आफ की जगा multiply आजाता है और यह हो जाता है 5 zeros 1, 2, 3, 4, 5 तो अगर आप 2 zeros cancel out करेंगे तो ultimate यह आप देखेंगे 5000 यह आ रहा है मतलब कि यहाँ पर 5% का interest rate अच्छा यह जो आर है इसको हम लोग बोलते है rate of interest क्या बोलते है rate क्योंकि interest का rate है न इसलिए इसको बोलते है rate of interest तो यह कुछ चीजे है जो कि आपकी simple interest के अंदर use होती है आपका principle आपका rate of interest और जो भी आप interest दे रहे है वो चीज राइट अब देखें याद रखें कि यह 1 lakh रुपीज जो की original उधार था और यह 5000 रुपीज जो की interest है जब principle और interest को मिला जयते है वो सारा अब सारा पैसा में वापस करना होता है जो हमने उधार दिया है निकेट टेल ने 5000 इस पैसे को बोलते है amount क्या बोलते है इस पैसे को इस पैसे को बोलते है amount तो जो साल भर के बाद हम लोग उधार वापस करते है interest include करके हम उसको बोलते है amount ठीक है अब देखें यह 5% क्या है आपका rate of interest है तो अगर मैं बूलो r% of principle तब ही तो मैंने क्या निकाला interest निकाला अपना right तो हम भी कुछ इसी चीज़ का इस्तेमाल करने वाले तो आईए फटा-फट से formula derive करने की कोशिश करेगी और मैं आपको एक ही formula पढ़ाऊंगा जिससे आप सारे के सारे questions को समझ सकते है solve कर सकते है ठीक है आई hope कि यहां तक आपको बात अच्छे से clear हो गई होगी चले आगे जाए तो देखें जैसे कि आपने बड़ा interest जो कि क्या निकाला था हमने r% तो if you remove percentage it will be r over 100 off का मतलब बता multiply p जिसको मैं ऐसे भी ली सकता हूँ p r over 100 अब याद रखें कि यह जो interest आपका आया अगर मैं बात कर दो simple interest की तो यही same interest अभी तो जैसे एक सार के लिए उधार लिया वो एक ही same interest लगतार continuously हर साल pay करता रहेगा तो अगर मालने जे जितने भी साल है दो साल तो आप दो से multiply कर देंगे मालने जे तीन साल है तो आप थ्री से multiply कर देंगे तो हमें क्योंकि साल defined नहीं होते तो हम आपका t years माल लेते है t number of years और यही से simple interest का formula क्या बन जाता है this is p then r then t over 100 और इसको हम लोग प्यार से बोलते है पराठा over 100 या 100 रुपे का पराठा जो कि simple interest का formula है पराठा over 100 p r t upon 100 तो I hope कि आपको formula बता चल गया होगा कि आप कैसे अच्छा interest की जगा simple interest को लिखा क्योंकि actual में हम लोग simple interest calculate करें एक और दूसरी तरह का interest होता है जिसको compound interest होता है उसके बारे में हम बाद में बात करेंगे पर आज हम बात कर रहे है simple interest की और अब मैं आपको एक question दोंगा और उसके तरह हम लोग try करेंगे समझने के इनको और कोशिश करेंगे बहतर तरीके साथ चले आए फिर हम लोग गिना किसी देरी के questions की तरह चलते हैं तो I hope आप लोग को स्कीन पर एक question दिख रहा होगा और आप लोग इसको थोड़ा सा try करें उसके बाद अभी वीडियो को pause करने आप थोड़ा सा try करें और उसके बाद आप वापस से play करके solution को समझ सकते तो जब आप वीडियो प्ले करेंगे तो आपको मेरा solution दिख जाएगा और अब हम बात करेंगे solution के तो देखे question क्या किया रहा है बहले इससे समझते है How much, कितना simple interest will rupees 2000 earn तो अगर किसी को आप 2000 rupees देते हो उधा तो आपको कितना interest कमाने को मिलेगा अगर आप पैसा देते हो अपना 18 मत के लिए और 6% per annum per annum का मतलब का है per annum का मतलब है per annum एक साल एक साल के अंदर आप 6% का interest charge कर रहे होगी एक साल के अंदर आप 6% का interest charge कर रहे होगी ठीक है तो इस question करने के दो तरीके हो सकते हैं आपको बता है simple interest का formula क्या होता है paratha over 100 simple interest का जो formula होता है paratha over 100 right तो आप इसको दो तरीके से कैसे calculate कर सकते हो पहला case यह हो सकता है case number one या method number one क्या आप बोलेंगे principal टूधाउन और पी इसका है अच्छा rate of interest आपको 6% दिया हुए एक साल था पर आपको time जो है रहा हो सालों में नहीं दिया हुए month में दिया हुए तो month वादा जो time आपको उसको सालों में बदलना पड़ेगा आपको और अब अगर आप इस question को solve करते हैं तो आपको क्या solution देगा 2-0 से 2-0 cancel out 6 की table में 12 आता है 2 पर और 2 की table में 20 आता है 10 को तो अगर आप 10 को 18 से multiply करेंगे तो 180 interest जो आप कमा सकते हैं चले बात करते हैं method number 2 क्या हो सकता है आप देखेंगी 2000 विस का principle है आप ना इस पर आप देखें कि आपको 6% का interest मिलता है एक साल में 12 महीन होगा यालि कि हर महीने आपको आधा परसन का interest मिल रहा है तभी तो साल पर में 6 हो गया ना 6 जिवाड़ बाई 12 आधा आप कह सकते हैं आपको half percent का interest मिल रहा है ठीक है और यह जो hundred होता आप इसे लिख सकते हैं अलग से और आप बुलेगे कि आपका जो time है वो 18 month का है आप और hundred तो हम लोगों ने क्या किया है basically हम लोगों ने हमारा जो interest है उसको month के अंदर तोड़ दिया 12 से डिवाड़ करके बाद एक हैं तो आप two zero से two zero काट लें two की table में 20 आता है 10 पर और 180 आपका तब भी answer है तो ultimately आपको जो interest है वो हर के case में 180 ही आएगा लेकिन याद रखिए कि आपको timeline सेम रखनी है अगर आप time को years में ले रहे आपको interest को years में लेना पड़ेगा अगर आप time को months में ले रहे तो आपको interest और years को भी उसी same pattern पर आपको लेकर चलना पड़ेगा तो I hope कि आपको बात अच्छे से समझ में आगई होगी चले हम लोग अगला question try करने ये कुशिश करते है ओक है चले आई चलना तो I hope कि आपको screen के ओपर question अज़र आ रहा होगा और आप लोग video को pause करके इस question को try कर सकते हैं और यह हम लोग बात करते हैं इस question के solution के find the rate of interest of rupees 450 तो आपको rate of interest figure out लगा है आपको बोला है कि 450 rupees का principle है जो invest किया गया है चार सालों के लिए time period दिया हुआ है और आपको interest भी दिया हुआ है कितना है वो है 45 तो देखेंगे जो आपका simple interest है वो आपका है principle into rate of interest into time over 100 जिसमें से आपको already बोला है कि interest 45 है तो simple interest का value पता है simple interest की जगा आपने लिख दिया right उसके बाद equal equal लिख दिया principle पता है आपको अगर आप question में ध्यान देंगे तो आपको पता से लिखा कि principle है 450 आपने लिख दिया आर जो कि आपको पूछा हूए rate of interest और time है four years के लिख upon 100 तो एक चीज जो आपको पता होनीची हमेशा याद रखें कि जब भी कभी कोई variable होता है न तो उसके साथ जितनी भी चीज़े multiply divide में होती है नीचे वली चीज उपर जाती है denominator उदर जाके numerator बनता है और numerator उदर जाकरके denominator बनता है तो आपने 45 को multiply करना है 100 से और यहाँ नीचे आजाएगा आपको 450 इंटो 4 equivalent to r अब आप इसको easily solve कर सकते हैं तो आप बुलनेगे कि 0 से 0 कर जाएगा 45 से 45 2 to the 4 to 5 to 10 आपका r का value आगया 5 by 2% जिसको आप 2.5 version भी कह सकते है क्योंकि वह 5 का half होता राइट तो यह आपका answer जाएगा तो I hope कि आपको बात समझ में आयोगी कि इस वाले question को कैसे हम लोग solve कर सकते हैं देखे what sum of money lent out at 9% for 3 years will produce 81 simple interest क्या पैसा मुझको lent out का मतलब होता है उधार देना और उधार आपको 9% भी देना आपको rate of interest बताया है for 3 years तो आपको time period भी बता है और वो 81 रुपीस का simple interest जो है generate करता है तो आपको simple interest भी बताया होता अब बता formula क्या होता है basically simple interest equal into principal into rate of interest into time per आठा over 100 तो आप कहेंगे कि simple interest जो है वो आपको दे रखा है 81 और जो principal है वो आपको पूछा होता है जो rate of interest है that is given 9% जो time दिया हुआ है आपको दिया हुआ है 3 years upon me 100 तो जैसा कि मैंने आपको अभी बताया कि यह जो number है denominator वाला वो numerator में जाता है और numerator वाले कहां जाते है denominator और यह कुछ इस तरह से नजर आएगा 81 multiplied by 100 over 9 into 3 equal into अब आप इसे जब solve करेंगे तो आएए देखते हैं कि क्या answer अनों का आएगा तो आप कहेंगे कि 9 के table में 80 बनाता है 9 पर और 3 के table में 9 आता है 3 तो 3 into 100 कितना हो जाएगा 300 basically आपका क्या आजाएगा प्रिंसिबल आजाएगा आपका प्रिंसिबल कितना आजाएगा तो दोस्तों आपको एक और question दिखरा होगा इस screen पर आप इस question को read करें और try करें वीडियो को pause करने और question को try करने और उसके बाद जब आप इस question को try करने में तो फिर वीडियो को play करके आप solution लेख सकते हैं और सबसे लेगी कोशिश कर सकते हैं देखें आप इस simple interest figure out करना है 1200 होगा तो यह हमारा क्या होगा principle होगा 4% का आपको interest दिया हुआ है और 2 years, 3 months का आपको time period दिया हुआ है तो देखें जो simple interest है वो आपका एक बार end है principle into rate of interest into time over 100 अब आप देखें principle आपको कितना दिया हुआ है 12 hundred rate of interest दिया हुआ है food problem यह है कि आपको time जो है रहा उसमें थोड़ा सा यहां पर issue है तो आप उसको ठीक करना पर है देखें आपको पास जो 2 years है हो तो perfect है लेकिन जो month है अगर आप उनको year में change करना चाहे तो आपको पता है कि one year में 12 months होते हैं तो आपको divide करना है और आप आप basically से solve कर सकते हैं तो जाएगा three ones are three, three fours are twelve और अब आप करेंगे four to the eight और eight में अगर आप one add करेंगे तो बन जाएगा nine by four तो इस value को मैं आपर इस्तिमाल करना हूँगा nine by four तो आप कहेंगे कि आपका four से four cancel out हो जाएगा hundred seven will cancel out हो जाएगा twelve nine is a कितना होता है one zero eight that is the interest तो काफी असानी से आपने इस question को solve कर लिए तो आई होब आपको बहुत ही अच्छे से समझने आ गया होगा कि कैसे आपने इस तरह के questions को करना है चले हम लोग आगे चलते हैं कुछ और questions try करने की कोशिश करें तो आई होब कि आप लोगो एक और question निखाए दे रहा है इस screen पर और यह हमारा आज का last question है तो आप इसको try करें बहुत ही अच्छे से और question को समझने की कोशिश करें उसके बाद आप video को play करके solution को समझ सके देखे राजेंद्र वर्मा ने fifteen hundred rupees उधार लिया यह आपका principle हो गया और उन्होंने यह पैसा twelve percent per annum पर उठाया यानि कि एक साल में वो बारा परसेंट का interest में कितना पैसा उन्हें वापस करना चाहिए after two years 73 days तो दो साल 73 days में उनको कितना पैसा वापस करना चाहिए यह आपसे उन्होंने सवाल की चाहिए तो देखें आपको बता है वालेटी कि जो simple interest का formula होता है वो होता है principle into rate of interest into time over 100 पर आठा over 100 राइट तो आपको बता है कि principle दिया हो है 1500 rate of interest आपको दिया है 12 percent problem यह कि time जो है वो two years तो perfect दे रखा है लेकिन 73 days जो है उसमें थोड़ा सा problem है तो आप वो days को year में change करना है एक सार में होते है 365 days तो आप कह सकते है 73 बंजा 73, 73 5 जा 365 तो आप multiply करेंगे 5 को जाए कितना हो जाएगा 10 हो जाएगा 10 plus 1 11 over 5 अब अगर आप इसको simplify करने तो आपका solution आ जाएगा तो आप देखें 20 से आप 20 से answer out करतेंगे 5 की table बे 15 आता है 3 12 जा हो जाएगा 36 और 11 से आपको multiply करने का ninja technique सिखाया हुआ है answer हो जाएगा 396 तो यह आपका answer हो जाएगा जाहिए गुडबाए जाहिए गुडबाए